नमस्कार दोस्तों, 30 कंपनियों की डिविडेंड न्यूज़ के साथ साथ वेदांता की बड़ी खबर और एक और कंपनी का डिटेल वीडियो लगा रहा हूं जिसकी बड़ी न्यूज़ है। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। पहली कंपनी डाबर इंडिया है, इसकी करेंट मार्केट प्राइस पाँच सौ सत्रह रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 2 नवंबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम शेयर इंडिया सिक्योरिटीज़ है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार चार सौ पचपन रुपया प्रति शेयर है। यह तीन रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट दो नवंबर है। अगली कंपनी का नाम तनेजा एरोस्पेस है। इसकी करंट मार्केट प्राइस दो सौ सत्रह रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग तीन नवंबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम टाटा स्टील है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक सौ बाईस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी क्वार्टर टू रिजल्ट की मीटिंग एक नवंबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम H M A agro industries है। इसकी करंट मार्केट प्राइस छः सौ बेरासी रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग आठ नवंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम I P C A lab है। इसकी करंट मार्केट प्राइस नौ सौ बिरानवे रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग दस नवंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम पावर ग्रिड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक सौ निन्यानवे रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग सात नवंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एक्जिटा कॉटन है। इसकी करंट मार्केट प्राइस सत्ताईस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग तीन नवंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम डीबी कॉर्प है। इसकी करंट मार्केट प्राइस तीन सौ रुपया प्रति शेयर है। यह दो रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट सात नवंबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम ऑल सेक टेक है। इसकी करंट मार्केट प्राइस छः सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। यह तीस रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट दस नवंबर है।
नेक्स्ट कंपनी का नाम वेनस पाइप्स है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपया प्रति शेयर है। यह पचास पैसा प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट सात नवंबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम सिम्फोनी है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस आठ सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। यह दो रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट तीन नवंबर है। अगली कंपनी का नाम टीमो प्रोडक्शन है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस ग्यारह रुपया प्रति शेयर है। यह स्टॉक स्प्लिट करेगी एक अनुपात दस की रेशियो में, मतलब एक शेयर आपका दस शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम श्रीराम फाइनेंस है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपया प्रति शेयर है। यह बीस रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट छः नवंबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम कृतिका वायर्स है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस इक्कीस रुपया प्रति शेयर है। यह स्टॉक बोनस देगी दो अनुपात एक की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम रेलटेल है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो सौ सत्रह रुपया प्रति शेयर है। यह एक रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट चार नवंबर है। अगली कंपनी का नाम बिरला सॉफ्ट है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस पाँच सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग इकतीस अक्टूबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम एशियन पेंट्स है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो हज़ार नौ सौ छियासठ रुपया प्रति शेयर है। यह पाँच रुपया पंद्रह पैसा प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट तीन नवंबर है। अगली कंपनी का नाम I R C T C है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस छः सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग सात नवंबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम प्रेमको ग्लोबल है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ चौरानवे रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग छः नवंबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम आईओसी है।
आईओसी की करेंट मार्केट प्राइस सतासी रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 31 अक्टूबर को रखी है। डिविडेंड आते ही मैं तुरंत चैनल पर अपडेट कर दूंगा, इसलिए आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। नेक्स्ट कंपनी आरईसी लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो सौ छियासठ रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 1 नवंबर को रखी है। वेदांता ने अस्थिरता मूल्यांकन में रैंकिंग में किया सुधार। वेदांता ने कहा कि एस एंड पी ग्लोबल में 2023 कारपोरेट अस्थिरता मूल्यांकन में उसकी रैंकिंग में उल्लेखनीय सुधार हुआ है। विविध प्राकृतिक संसाधन फर्म वेदांता लिमिटेड ने शनिवार को कहा कि एस एंड पी ग्लोबल के 2023 कारपोरेट अस्थिरता मूल्यांकन में उसकी रैंकिंग में उल्लेखनीय सुधार हुआ है। इसमें कहा गया कि एस एंड पी ग्लोबल का कारपोरेट सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट कंपनी के सस्टेनेबिलिटी प्रदर्शन का मूल्यांकन है। कंपनी ने एक बयान में कहा, वेदांता ने पिछले साल में छिहत्तर अंक की तुलना में इस साल इक्यासी अंक हासिल किए और अपने वैश्विक प्रतिस्पर्धियों की तुलना में अधिक अंक हासिल किए हैं। वेदांता का मानना है कि धातु और खनन क्षेत्र दुनिया को कम कार्बन वाले भविष्य में बदलने में सहायता करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। टिकाऊ व्यावसायिक प्रथाओं में वैश्विक मानकों को पालन करके वेदांता का प्रयास यह सुनिश्चित करना है कि यह परिवर्तन एक जिम्मेदार तरीके से हो। वेदांता रिसोर्सेस लिमिटेड की एक शाखा भारत और दक्षिण अफ्रीका सहित दुनिया भर में फैली हुई दुनिया की अग्रणी प्राकृतिक संसाधन कंपनियों में से एक है। इसका तेल और गैस, जस्ता, सीसा, तांबा और लौह अयस्क जैसे क्षेत्रों में महत्वपूर्ण परिचालन है। अब अगली खबर, dividend stocks सात रुपये के डिविडेंड के साथ किया बीस हजार करोड़ रुपए के प्लान का ऐलान, शेयर सात प्रतिशत टूटा। तिमाही नतीजे के साथ ही कंपनी ने डिविडेंड के साथ बड़ा ऐलान किया। पेट्रोनेट एलएनजी ने तिमाही नतीजे का ऐलान किया है। इस दौरान कंपनी ने सात रुपया प्रति शेयर डिविडेंड का ऐलान किया है। तिमाही नतीजे के बाद शेयर सात फीसदी टूटा है। शेयर गिरकर दो सौ आठ रुपये के नीचे आ गया है। कंपनी का ऐलान गुजरात के दाहेज में बीस हज़ार छः सौ पचासी करोड़ रुपए की लागत से पेट्रोकेमिकल प्लांट लगाएगी। हालांकि एक्सपर्ट का कहना है कि ये इन्वेस्टमेंट कंपनी के लिए नेगेटिव है।
क्योंकि मौजूदा ब्लॉक तेरह हज़ार करोड़ रुपए के करीब है। पेटकेम में केवल आरआईएल जैसे खिलाड़ी ही सफल रहे सफल रहे हैं। पीएसयू के लिए पेट्रोकेमिकल ज़्यादा रिटर्न वाला बिजनेस नहीं है। गेल ने पेटकेम व्यवसाय में दूसरी तिमाही में घाटा दर्ज किया है, इसलिए शेयर में तेज गिरावट आई है। Petronet LNG quarter two result. Company ने तिमाही नतीजों का ऐलान कर दिया है। कारोबारी साल 2023-24 की अप्रैल जून तिमाही के मुकाबले कारोबारी साल 2023-24 की जुलाई सितंबर तिमाही में मुनाफा 819 करोड़ रुपए से बढ़कर आठ सौ छप्पन करोड़ रुपए हो गया है। कंपनी का आमदनी ग्यारह हज़ार छः सौ छप्पन करोड़ रुपए से बढ़कर बारह हज़ार पाँच सौ तैंतीस करोड़ रुपए हो गई है। एबिटडा यानी कामकाजी मुनाफा एक हज़ार एक सौ बेरासी करोड़ रुपए से बढ़कर एक हज़ार दो सौ सोलह करोड़ रुपए हो गया है। मार्जिन दस दशमलव एक प्रतिशत से घटकर नौ दशमलव सात प्रतिशत पर आ गए हैं।